हेलो दोस्तों, आज हम ऐसे शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जिसने के नेट प्रॉफिट ने रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के नेट प्रॉफिट को पीछे छोड़ दिया है क्वार्टरली बेस पे। ठीक है, RELIANCE INDUSTRIES की बात करें तो लगभग 19 या 20 उन्नीस लाख चौंतीस हजार पाँच सौ तेरह करोड़ रुपए की कंपनी और उस कंपनी की मार्केट कैप की बात करूँ तो साढ़े सात लाख करोड़ के आसपास की मार्केट कैप है, सात लाख करोड़ के आसपास की मार्केट कैप है उस कंपनी की। ठीक है, तो उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। क्या हमें रिलायंस अच्छा है या फिर वो शेयर अच्छा है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, I Am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने के फोकस करना हो। सीखने के लिए क्या कर सकते हैं, सीखने के लिए आप यहाँ पर वीडियोज़ बनाए जाते हैं, आप वीडियोज़ को जाके देखिए, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर सीखने को मिलेगी इन वीडियो की हेल्प से। इसके अलावा आपको अगर और भी बहुत सारी चीज़ें सीखनी है, क्योंकि आठ मिनट के वीडियो में हम बारीकियां पे बात नहीं कर सकते, तो हम अपनी कोर्स में यहाँ पर बारीकियों से रिलेटेड बातें करते हैं। बीस घंटे से पच्चीस घंटे का कोर्स है, डिपेंड ऑन you कि आप किस तरीके से परफॉर्म करते हो, किस तरीके से होमवर्क करते हो। Basic to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये सारा आंसर्स आपको मिलेंगे। पच्चीस हजार रुपए का कोर्स है, थ्री मंथ्स के hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिए जाते हैं। एक बार कोर्स कंप्लीट किया, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबरों को सेव कर लीजिए और हमारा बेसिक टू एडवांस ये कोर्स कर सकते हो और सीख सकते हो। आगे बढ़ते हैं और साथ में काम भी करना है तो आप इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। तो हम बात कर रहे हैं एक ऐसी कंपनी से रिलेटेड जिसके मार्केट कैप ने, आ, जिसके नेट प्रॉफिट ने रिलायंस के नेट प्रॉफिट को बीट कर दिया। रिलायंस यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग उन्नीस लाख करोड़ की कंपनी है। ठीक है, सबसे बड़ी कंपनी इंडिया के मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से मानी जाती है। ठीक है, बट यहाँ पर हम बात करें वो कंपनी केवल सात लाख करोड़ की है। तो यहाँ पर एक चीज को मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, तो देखिए रिलायंस है उन्नीस लाख करोड़ की कंपनी और जिसकी हम बातें कर रहे हैं उसका नाम है हमारा भारत का सबसे बड़ा bank State Bank of India. State Bank of India की बात करें तो यहाँ देखिए सात लाख चालीस हजार छह सौ तिरपन करोड़ रुपए की मार्केट कैप है और रिलायंस की बात करें तो लगभग उन्नीस लाख, इसके लगभग लगभग अगर थोड़ा सा और यहाँ पर दो तीन लाख और ऐड कर दी जाए तो तीन गुना बड़ी कंपनी बन जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर हम बात करें स्टेट बैंक की तो यहाँ पर देखिए रिलायंस का, रिलायंस पे क्वार्टरली रिजल्ट्स पे जाता हूँ और इसका मार्च क्वार्टर का यहाँ पर मैं नेट प्रॉफिट देखता हूँ तो आपको समझ में आया इक्कीस हजार दो सौ तैंतालीस करोड़ रुपए का। लगभग लगभग हम बात करें ढाई बिलियन डॉलर से थोड़ा सा ज़्यादा ही यहाँ पर है ना इनका नेट प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर हम देखें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का तो आपको इसका नेट प्रॉफिट यहाँ पर नजर आएगा 22,203। तो यहाँ पर छोटी सी, इससे लगभग बहुत छोटी कंपनी है, स्टिल यहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट एक का यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट स्टेट बैंक ने रिलायंस को प्रॉफिट के टर्म्स में यहाँ पर बीट करते हुए नजर आई है। ईयरली बेस पे देखोगे तो रिलायंस जब बेटर है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम देखेंगे 79,000 करोड़ रुपए इसके आसपास का यहाँ पर नेट प्रॉफिट है 2024 में। स्टेट बैंक की बात करें तो यहाँ पर 10,000 करोड़ कम है लगभग, तो यहाँ पर 69,000 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है। तो 10,000 करोड़ ईयरली बेस पे कम है, बट क्वार्टरली बेस पे आप जाओगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर 22,000 करोड़ का यहाँ पर नेट प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दिया है। तो इसी के रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं, क्या बैंक अच्छा है उससे रिलेटेड हम देखेंगे। तो देखिए state bank of India India का सबसे बड़ा है गवर्नमेंट बैंक में यहाँ पर नजर आता है। और वैसे ओवरऑल बात करें तो एचडीएफसी नजर आता है। एचडीएफसी की अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर इसकी जो मार्केट कैप है वो if I am not wrong, यहाँ देखिए बैंक यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से बड़ी यहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। बट हम बात कर रहे हैं यहाँ पर इसकी, तो यहाँ पर आप देखिए इंडियाज फोर फोर यहाँ पर जो फॉर्चून 500 कंपनी है उनमें से एक है। काम क्या है, वही काम है जो आपको समझ में आता है, है ना, बैंक से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर करती हुई नजर आती है। पी की बात करें 10 का पी है, इंडस्ट्री का पी यहाँ पर आप देखोगे 9 का है, तो ना महँगा है ना सस्ता है, ठीक है। R O C R O E की बात करें तो आर ओ ई काफ़ी अच्छा नजर आता है, आर ओ सी तो खास है नहीं। यहाँ पर आप देखोगे इंट्रेंसिक वैल्यू से ज़्यादा शेयर चल रहा है, डिविडेंड भी देती है, आठ सौ इकतालीस रुपये का करंट मार्क यहाँ पर हाई भी लगाया है इसने। डेट की बात करें अच्छा खासा डेट है, बट डेट को कंसीडर नहीं करना, क्यों? क्योंकि यहाँ पर बैंक है तो बैंक का काम क्या है, लोन देना और लोन यहाँ पर, अ, यहाँ पर पैसे लेना, है ना। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन की बात करें क्वार्टर लास्ट क्वार्टर में तो 100% के आसपास था। सेल्स ग्रोथ यहाँ पर अच्छी खासी कंपनी की होती हुई नजर आ रही है। और आगे बढ़े तो आपको समझ में आएगा इनके पीयर्स से भी आप कंपेयर करोगे तो यहाँ पर देखिए पंजाब नेशनल बैंक से कम नजर आता है इसका पी, ठीक है, और दूसरे बैंकों से थोड़ा सा ठीक है, ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें अच्छा खासा बैंक है, अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर देते हुए नजर आया है। ये चार्ट देखोगे तो चार्ट आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर देखिए इकसठ रुपए से जब 2005 से लेके अभी तक आप देखोगे अच्छा खासा शेयर भागा और बीच में आप देखोगे तो राइट इशू भी लाया है। स्प्लिट्स की बात करें तो 2014 में यहाँ पर स्प्लिट्स भी हुआ है, है ना। यहाँ पर आप देखोगे merger of State Bank of India के Jaipur of India State Bank, अलग अलग यहाँ पर मर्जर भी होते हुए नजर आए हैं। डिविडेंड यहाँ पर बैंक देता हुआ नजर आया। यहाँ पर देखिए हर साल एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, अब अभी तो तेरह तेरह रुपये तक का डिविडेंड यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देता हुआ नजर आ रहा है।
क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो आपको समझ में आएगा कंपनी के यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। और ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे देखोगे तो यहाँ पर रेवेन्यू बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। साथ में यहाँ पर इनका फाइनेंशियल प्रॉफिट देखोगे वो घाटे में मोस्टली बैंकों का रहता ही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे सबसे मेन होता है इंटरेस्ट इनकम। इंटरेस्ट इनकम यहाँ पर कंपनी की यहाँ पर अच्छी, ये इंटरेस्ट पे करने वाला है, बट यहाँ पर देखोगे अदर इनकम ना जो दूसरे इधर से उधर से अलग अलग काम से यहाँ पर पैसे आते हैं ना, वही इनका मेन काम बिजनेस का सोर्स होता है। और यहाँ पर आप देखिए उसमें लगातार बढ़ोतरी होती नजर आ रही है और अच्छा खासा यहाँ पर है। और यहाँ पर आप देखोगे टैक्स एंड सब देने के बाद लगभग बाईस हजार करोड़ रुपए के आसपास का यहाँ पर नेट प्रॉफिट आया है, जो कि यहाँ पर पिछले बारह क्वार्टर में इसका हाईएस्ट एवर है और अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट दिखाई देता है। यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का रेवेन्यू लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। नेट प्रॉफिट देखोगे तो यहाँ पर देखिए कहाँ पर बीच में तो दो हज़ार सत्रह अठारह में देखोगे तो घाटे में चल रही थी और वहां से अभी सत्तर हजार करोड़ के प्रॉफिट के आसपास बैठी हुई है। और रिजर्व्स की बात करें, कंपनी का रिजर्व्स अच्छे खासे है। बोरोइंग जितना बढ़ेगी उतना ज़्यादा अच्छा होता है। वर्किंग प्रोग्रेस में पैसे क्या लगेंगे, इन्वेस्टमेंट है अच्छा खासा उन्नीस हजार करोड़ के आसपास, उन्नीस लाख करोड़ के आसपास का। कैश की बात करें यहाँ पर साढ़े तीन लाख करोड़ के आसपास का यहाँ पर कैश भी पड़ा हुआ है। यहाँ पर पॉजिटिव कैश फ्लोज है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें 57% के प्रमोटर्स है, जिसमें आप देखोगे तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही है। और एफ I की बात करें, एफ I की हिस्सेदारी लगातार बढ़ी है। डी I की हिस्सेदारी भी अच्छी खासी है तेईस परसेंट के, जो कि आप देख सकते हैं एल I C इसमें सबसे बड़ा होल्डर है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक का सात परसेंट के यहाँ पर शेयर नजर आते हैं। और बाइंग सेलिंग आपको देखनी है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बाइंग सेलिंग। अब बात करते हैं आगे इसके चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है। बट बिफोर the chart में आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट करूंगा I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। वीडियो जाके देखिए, सीखने को मौका मिलेगा। साथ में कोर्स करना है तो हमारे इस नंबरों को नोट करके कोर्स कर सकते हो और हमारे साथ काम कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर सीखने को आपको मिलेगी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में हम देखें तो यहाँ पर देखिए लगातार अच्छी खासी तेजी होती हुई नजर आई है। शेयर धीरे धीरे कोविड के की गिरावट में, जहाँ पर ये शेयर हम बात करें डेढ़ सौ रुपये के आसपास आ गया था, डेढ़ सौ रुपये साढ़े आठ सौ रुपये की जर्नी वन वे यहाँ पर करते हुआ नजर आया है और ऑल टाइम हाई पे ही यहाँ पर चलता हुआ नजर आया है। कम बैंक की ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो अच्छी नजर आती है। यहाँ पर एक कंसोलिडेशन मोड पे यहाँ पर दिखाई देता है। शेयर में बहुत जल्दी एक रैली दोबारा हो सकती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे पीएसयू बैंक का जो इंडेक्स है, जो कि मैं अभी दिखाऊंगा, वहां पर बहुत ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस होने की मेरे को आशंका है। साथ में यहाँ पर देखिए एक लंबा कंसोलिडेशन यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है रिजल्ट के बाद। ये जैसे ही शेयर लगभग लगभग आठ सौ इकतालीस के लेवल को जो इसका 52 वीक हाई था उसे क्रॉस करेगा, तेज शेयर में तेजी आएगी। बट बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, मैं लेवल दे देता हूँ आपको। आठ सौ रुपये के आसपास का लगभग तीस तीस रुपये का एक जो रिस्क लेना चाहता है ना, वो यहाँ पर रिस्क ले सकता है, है ना। एक स्टॉप लॉस लगा के अगर वो काम करता है तो अच्छा खासा पैसा शॉर्ट टर्म में भी बन सकता है, लॉन्ग टर्म में तो यहाँ पर अच्छा खासा बैंक है ही, है ना, और अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमेशा करके दिखाते ही है। तो उस बेसिस पे आपको यहाँ पर काम करना है। अभी क्या है, आठ सौ इकतालीस का लेवल तोड़ेगा तो यहाँ पर नौ सौ रुपये और हज़ार रुपये का लेवल ही बनता हुआ नजर आएगा। ऐसी एक्सपेक्टेशन मत करना कि ये शेयर यहाँ पर दो हज़ार रुपये तुरंत पहुँच जाएगा। लो बीटा स्टॉक है, धीरे धीरे चलता है, बट धीरे धीरे कछुए की तरह चलता है और अपनी नैया पार लगा देगा। बात करें यहाँ पर ओवरऑल चीज़ की तो फंडामेंटल काफ़ी अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा नजर आता है, चार्ट यहाँ पर अच्छा खासा है। बट बताने का मतलब था कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने जो प्रॉफिट में कमाल करके दिखाया है उसने रिलायंस को भी बीट कर दिया, इवन if इसकी जो मार्केट कैप है वो कम है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। Thank you so much, God bless.